हेलो गाइज कैसे हैं आप सब मैं ठीक हूँ वेलकम टो मैं चनल हिमाजली ब्लॉगर सरीता तो आज फिर से मैं आपके साथ एक रेमेडिश करूंगी जिसे आप रोज यूज कर सकते हैं चाहे आप रात को यूज करें और दिन में यूज करें और इसको आपने एक हफ्ता यू इसको हम अच्छे से करेंगे और कॉटन से अपने फेज पर इसको अप्प्लाई करेंगे बस दूद हल्डी और शहर और आप ग्रिसलिन भी आड़ कर सकते हैं और एक हफ्टे तक आपको इसको अपने चहरे पर रूज करना है इससे आपका फेज लो भी करेगा और जिसनी भी आपके फेज पर जूरियां पढ़ियें फुसंत खतम करेगा तो अब हम इसको अपने फेज पर अप्लाई करेंगे इससे आपको ज़रूर फाइदा होगा अब भी दिखिए मैंने इसको अपने पूरी फेज पर अप्लाई कर दिया है इसको अच्छी तरह अप्लाई करना है अब रात को सोने से पहले भी कर सकते है और सुभा भी कर सकते हैं बन बीक तक करना है आपको ऐसे तो गाइस अभी मैंने अपना फेस वाश किया है तो बताना तरह कैसा लगा मेरे फेस पर गलो आया है की नहीं आया तो वो आपको देखने से ही पता लगेगा मैं क्या बता हूँ आपको तो मैंने क्या सिर्फ एक दूद लिया थोड़ा सा दूद ले लीजिए और शहद हल्दी आप अलो वेरा भी आइड कर सकते हैं इसमें ग्लिसरीन भी आइड कर सकते हैं ग्लिसरीन तो बहुत ही अच्छी होती है सर्थियों के लिए तो आप ये सब चीज़े यूज़ कर सकते हैं इसके साथ में आप इसको रोज यूज़ कीजिए वन वीक तक इसको आप यूज़ कीजिए फिर रिजल्ट देखिएगा इसके और कैसी लगी आज आज आपको मेरी रेमेडी जरूर बताइएगा मुझे मैं आपके लिए लाइक, सेयर, सब्सक्राइब प्लीज जरूर कीजिए मुझे आपके स्पोर्ट की जरूरत है प्लीज ओके बाबाई गाई